जय श्री महाकाल, जय माता रानी की। आप सभी का माता रानी कल्याण करें और आप सभी को सुखी रखें। आज एक दिवसीय साधनाओं के बारे में आपको कुछ बता रहे हैं, जो आप किसी भी होली है, दीपावली है, ग्रहण है या कोई विशेष दिन होता है तो उस दिन में एक दिवसीय कोई साधना करना चाहते हैं। अगर ज़्यादा करता है तो कोई एक दिवस की पाबंदी नहीं है, लेकिन कोई लोग ऐसे कहते हैं कि मुझे तो एक दिवसीय साधना करनी है, ज़्यादा नहीं कर सकता हूँ। तो ऐसी शक्तियाँ होती है जो एक दिवस में भी बहुत कुछ हासिल करा देती हैं। अगर आप चाहते हैं कि इस साधना को एक दिवस की जगह अनेक दिवस तक करते रहें तो बहुत कुछ से भी बहुत कुछ ज़्यादा हासिल हो सकता है। आपसे निवेदन यही है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। हर किसी के मोबाइल में कोई ना कोई व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह होते हैं, Teligram ग्रुप वगैरह होते हैं, फेसबुक अकाउंट होते हैं। तो आपसे निवेदन है कि एक एक बार सभी में हर वीडियो, कोई भी वीडियो है, आप एक बार ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि अन्य लोगों तक भी पहुंच सके। बात करते हैं इस साधना की, तो ये आपको मैं एक दिवसीय matangi sadhna के बारे में बताएंगे। माँ matangi का साधना बहुत ही सरल भी है और प्रभावशाली भी साधना है। अगर आप करना चाहते हैं ऐसी साधना तो आप कहीं भी कीजिएगा, घर पे भी कर सकते हैं या आप कहीं भी ऐसी जगहों में भी कर सकते हैं जहां आप चाहते हैं, जैसे शमशान है, कोई एकांत है, कहीं जंगली है, कोई गुफा है, कोई भी ऐसी शक्तियों की साधना आप कर सकते हैं, कहीं भी कर सकते हैं। और घर पे करना चाहते हैं तो घर पे भी कर सकते हैं। लेकिन ये होता है कि घर पे जब भी ये साधना करते हैं तो अकेले ही करें, ना किसी पारिवारिक सदस्य को साथ में ना रखें, क्योंकि ऐसी शक्तियाँ एक दिवसीय शक्तियाँ साधना करते हैं तो उसमें प्रसन्न प्रयोग करना पड़ता है, अलग-अलग वस्तुओं का भी प्रयोग करना पड़ता है, थोड़ा अलग तरीके से करते हैं तो उसमें क्या होता है, साइड के इफ़ेक्ट भी होते हैं, उसमें अन्य शक्तियाँ होती है आसपास की, वो भी कभी-कभार जागृत हो जाती हैं और दूसरे लोगों पर भी उनका प्रभाव पड़ना शुरू हो जाता है। आप जब भी ये साधना करते हैं एक दिवसीय साधना, तो आपको बहुत सी शक्तियाँ होती हैं, उनके लिए कुछ न कुछ सामान का प्रयोग करना पड़ता है, सामग्री को इकट्ठा करना पड़ता है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, इसके लिए आपको हवन भी करना पड़ेगा, जप भी करना पड़ेगा, तप भी करना पड़ेगा, सब कुछ करना पड़ेगा। इसके लिए आपको हवन के लिए जैसे घी है, कुछ सा थोड़ा बहुत अच्छा वाला शराब का प्रयोग कीजिएगा उसमें। इसके अलावा लौंग है, काली मिर्च है, गूगल धूप है, और उसके लिए आप कड्डे का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, आप किसी भी गाय भैंस के कड्डे ले आइए और या फिर लकड़ी का भी प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा नारियल का भी प्रयोग कर सकते हैं। उसमें हवन कुंड में उस पर आपको आहुति देनी है।
तो जब भी हवन की सामग्री बनाएं आप तो उसमें आपको क्या करना है, जैसे बहुत सी हवन की सामग्री आप मार्केट से एक, एक आध पूड़ा ले आइएगा छोटा और अच्छा वाला ले आइएगा जिसमें बहुत सी आइटमें मिक्स होती हैं। उसी में आपको कुछ घी मिलाना है, कुछ घी के साथ में कुछ शराब भी मिलाना है, उसके साथ में लौंग वगैरह तो उसमें होते ही है, काली मिर्च वगैरह होती है, नहीं होती है तो अपने तरफ से भी उसमें मिलाना है। इसके अलावा धूप आप ले आइएगा, थोड़ा पाव भर धूप ले आइएगा, उसको भी आप बुरादा बना के उसमें मिलाना है उस सामग्री के साथ में। और जब भी इन इसका जो भी मंत्र जप है आप उसके लिए आप पहले साधना में बैठते हैं तो साधना में बैठने से पहले इसमें कोई भी इशार वगैरह लगाने की, सुरक्षा वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। ये साधक साधक के लिए कोई ज़रूरी नहीं है। आपको उसमें दीपक का प्रयोग करना है। आप घी का दीपक जलाइएगा, ठीक है, घी का दीपक जलाइएगा, धूप के लिए अगरबत्ती आप जला लीजिएगा एक बार। और शाम होते ही रात्रिकालीन में आप ये साधना शुरू कीजिएगा, इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता है। आप जैसे मान लीजिए इस मंत्र का आप प्रयोग करते हैं, आप दस माला यानी एक हज़ार जप दस माला का प्रयोग करते हैं तो पंद्रह मिनट का समय इसमें लगता है, पंद्रह से बीस मिनट मान लीजिए, पंद्रह मिनट काफ़ी हो गया। तो अगर सौ दस माला करने में पंद्रह मिनट लगते हैं तो आप पंद्रह मिनट को दस से यानी आपको लगभग तीन घंटे का समय लगेगा। तीन से चार घंटे हवन वगैरह टोटल मिला के चार घंटे का समय लगता है इसमें। तो ये रात्रिकालीन में आप ये साधना कीजिएगा। अगर एक दिवसीय साधना करते हैं, जैसे होली दीपावली कोई विशेष शनिवार वगैरह में करते हैं, अमावस्या वगैरह में करते हैं, तो रात्रिकालीन में आप ऐसी साधनाएं करते हैं तो ग्यारह बजे ये साधना शुरू कर लीजिएगा। मान लीजिए आप ग्यारह बजे करते हैं तो तीन बजे तक ये साधना निपट जाती है। तब जैसे ही इस साधना तीन बजे तक हो जाती है तो इसमें विशेष समय होता है वो ऐड हो जाता है रात्रिकालीन का। ये जैसे एक बजे से तीन बजे के बीच में बहुत अच्छा प्रभावशाली समय होता है, तो उस समय ये करते हैं तो काफ़ी कारगर रहता है। आप ये सब सामग्री ले आइएगा, सबको मिक्स कीजिएगा, बड़ा मिला सुला के सब अच्छा कीजिएगा। सब अच्छा करने के बाद में जैसे साधना शुरू करते हैं तो आपको एक सौ ग्यारह माला कम से कम इसमें जप करना है। जब आप ग्यारह बजे ये इसका जप शुरू करते हैं तो आप दो बजे तक इनका जप पूर्ण हो जाएगा। अब अगर आपको मान लीजिए आपका दो बजे तक जप नहीं होता है तो आप ग्यारह बजे से पहले भी आप इसको शुरू कर सकते हैं। दस बजे ही शुरू कर दीजिएगा। दस बजे करेंगे तो भी आप एक डेढ़ बजे दो बजे तक इनका जप है जो एक सौ ग्यारह माला का वो पूर्ण कर सकते हैं।
जब ये पूर्ण हो जाता है तो उसके बाद में आप पहले से ही हवन का वगैरह जो भी है, सब सामग्री का है, हवन कुंड का है, ये सब बंदोबस्त करके रखना है, ताकि आपका रात्रिकालीन का समय होता है वो समय बर्बाद ना हो सके और आप उस साधना को लगातार जारी रख सकते हैं। जैसे ही आप 111 माला इसका जप हो गया, उसके बाद में आपको इसका हवन का है वो आपको शुरू करना है। हवन का शुरू करने के लिए आप कम से कम रात्रि में इनकी पंद्रह माला हवन करना है। ये जब भी आपका जप पूरा होता है तो पंद्रह माला इसका हवन करना है। हवन में पंद्रह माला के लिए जब आप पंद्रह माला हवन करेंगे तो उतनी ही सामग्री का आपको बंदोबस्त करके रखना है। ये सामग्री होनी चाहिए कि अपने को पंद्रह माला तक, जैसे मान लीजिए आधा चम्मच भी हर बार सवा के साथ में उसको करते हैं तो आपको पंद्रह माला जितना बंदोबस्त करके रखना है, यानी किलो डेढ़ किलो का सामग्री होना चाहिए उसमें, तब जाके आपका काम हो जाएगा। मंत्र आप सुन लीजिएगा। होम कलीम मातंगी संडी होम फट स्वा। इसमें फट लगाते तो भी ठीक है, नहीं लगाते तो केवल स्वा कीजिएगा। जैसे होम कलीम मातंगी संडी होम स्वाहा, होम कलीम मातंगी संडी होम स्वाहा। तो इस तरीके से इसका जप करना है और जप में भी यही बोलना है और हवन में भी यही बोलना है। इस तरीके से करेंगे तो ये रात्रिकालीन की साधना एक दिवसीय साधना है, इसमें बहुत कुछ हासिल करेंगे। ये शक्ति एक ऐसी शक्ति है, इसकी साधना करने के बाद में इंसान कहीं से कहीं पहुंच जाता है कुछ समय के बाद में। जैसे ये साधनाएं करते हैं तो आपको फिर ये एक दिवसीय साधना करने के बाद में आप रोज़ाना सुबह शाम जब भी आपको समय मिलता है, कम से कम एक से पाँच माला कम से कम आप हमेशा उसका जप जारी रखिएगा। केवल अगरबत्ती कर सकते हैं, फिर आपको कोई हवन धूप दीप करने की ज़रूरत नहीं है। अगरबत्ती करके भी ये आपके घर की छत पर है, कहीं भी एकांत कमरे में बैठ के ध्यान के साथ में आप इतना जप कर सकते हैं। अगर इतना करने के बाद में आप अगले छः महीने में ज़िंदगी का फ़र्क देखेंगे तो आप कहीं से कहीं पहुँचे हुए होंगे। ये शक्तियाँ होती है, बहुत प्रभावशाली शक्तियाँ होती हैं। लेकिन अगर इस साधना को करने के बाद में अगर इस शक्ति को आप भूल जाते हैं तो फिर वो शक्ति भी, कोई भी शक्ति हो, ये शक्ति है दूसरी शक्ति, आप उस शक्ति से दूर हो जाते हैं। तो इस तरीके से ये कीजिएगा, आप ज़रूर इस साधना में सफल होंगे। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो फिर हर कोई है जो वो आपको पीछे देने के लिए कोई भी शक्ति नहीं आएगी। हर शक्ति में आपको तपस्या करनी पड़ेगी, हर शक्ति में कुछ ना कुछ तप करना पड़ेगा, अपने को समय लगाना पड़ेगा, उसमें सब कुछ करना पड़ेगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो ही सफल होंगे, बिना अगर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो कुछ समय के लिए आप जैसे साधना करके बैठ गए और घंटे भर किया आप उठ गए, फिर आप कहते हैं कि अब कल करेंगे वो करेंगे, तो फिर वो शक्ति आपसे संपर्क भी उसका नहीं हो सकता, हर साधना अधूरी रह जाती है। तो ऐसा कुछ करने से पहले सोचे, फिर आप साधना में सफल हो जाएं। जय श्री महाकाल। आपसे निवेदन है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।